साथियों, शिलान्यास से लेकर के लोकार्पण तक वाणिज्य भवन इस कालखंड में कॉमर्स के क्षेत्र में हमारी उपलब्धियों का भी सिंबल है। मुझे याद है, शिलान्यास के समय मैंने इनोवेशन और ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स के सुधार की जरूरत पर बल दिया था। आज हम ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में 46 स्थान पर हैं और लगातार सुधार कर रहे हैं। पहले बहुत पीछे थे। शिलान्यास के दिन हमने ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में सुधार की जरूरत को लेकर चर्चा की थी। आज जब इस बिल्डिंग का, इस भवन का लोकार्पण हो रहा है, तब तक बत्तीस हजार से अधिक अनावश्यक कंप्लायंसेस को हटाया जा चुका है। Thirty two thousand, can you imagine? शिलान्यास के समय जीएसटी लागू हुए कुछ ही महीने बीते थे। हर प्रकार की शंकाएं, आशंकाएं जोरों पर थी। आज हर महीने एक लाख करोड़ रुपए जीएसटी कलेक्शन सामान्य बात हो गई है। वाणिज्य भवन के शिलान्यास के समय हमने जेम पोर्टल पर करीब नौ हजार करोड़ रुपए के ऑर्डर की चर्चा की थी। आज इस पोर्टल पर हमारे 45 लाख छोटे उद्यमी रजिस्टर हैं और जेम पर सवा दो लाख करोड़ रुपए से अधिक का ऑर्डर दिया जा चुका है। साथियों, तब मैंने बताया था कि 2014 के बाद मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स कैसे दो से बढ़कर 120 हुई। आज ये संख्या 200 से अधिक है और हम इंपोर्टर से आगे निकलते हुए दुनिया के बड़े मोबाइल फोन एक्सपोर्टर्स के रूप में आज हम एक शक्ति बनकर के उभरे हैं। चार साल पहले भारत में 500 से भी कम रजिस्टर्ड फिनटेक स्टार्टअप थे। आज इनकी संख्या करीब करीब 2300 से पार कर चुकी है। तब हर वर्ष हम 8000 स्टार्टअप्स रिकॉग्नाइज करते थे, आज ये संख्या 15,000 से ऊपर जा रही है। लक्ष्य तय करके ईमानदार प्रयासों से 100 साल की वैश्विक महामारी के बावजूद हमने इतना कुछ हासिल किया है।